चलिए पांचवी और आठवी बोर्ड का रेजल्ट शिक्षा संकूल से जारी हो रहा है परिणाम आठवी बोर्ड परिक्षा में 12,50,000 विद्यार्थी शामिल हुए थे पांचवी बोर्ड की परिक्षा में 4,37,000 विद्यार्थी शामिल हुए राजिस्तान.gov.in पर परिक्षा परणाब देख सकते हैं लेकिन उससे पहले जैपूर से सीधी तस्वीर फर्स इंडिया आपको दिखा रहा है और अब नतीजे जारी होने को है इससे पहले देखेगा कल दस्वी बोर्ड का रिजल्ट जारी हुआ है माधमिक शुक्षा बोर्ड का जिसमें तेराण में दश्मलव शूनने तीन विद्यारती पास हुए हैं जिसमें चात्राए 82 फीजदी से अधिक हैं और चात्र भी 82 फीजदी के आसपास है अब पाच्व अब नतीजे सामने आने को हैं लेकिन इससे पहले देखेगा कल मुख्यमंत्री ने भी ट्वीट किया था रिजल्ट को लेकर ही और दस्वी बोर्ड को लेकर के मुख्यमंत्री ने कहा था कि सभी को बढ़ाई हो जिनोंने टॉप किया है उनको लेकर भी बढ़ाई दीती ले नहीं देखना है भविश्य में और अधिक आपको महनत करनी है तैयारी करनी है और ये एक सकरात्मक्ता का संदेश मुख्यबंतुरी ने दिया था ताकि चात्रों का मनोबल गिरे नहीं मनोबल में व्रद्धी हो और पांचवी और आठवी बोर्ड का रिजल्ट अब आने को त और देखेगा 12 लाग से जादा विद्यार्कियों ने वे परिक्षा जी थी मार्च अप्रेल महीने में परिक्षा जित्की गई थी पांचवी और आठवी की और अब रिजल्ट जारी हो रहा है ये देखेगा सिक्षा संकूल से परिणाम जारी होता है हर वर्ष की भाति इस वर्ज भी सिक्षा संकूल से ही परिणाम बताए जा रहे हैं और टैस समय के मुताबिक परिणाम और नतीजे जारी कर रहे हैं और अब आप परिणाम को जो ओफिचल वेब साइट है गौर्मेंट की जिसका नाम है हम बोलकर बता देते हैं राजिस्तान.gov.in इस पर आप जाए और अपना रोल नंबर अंकित कर अपना रिजल्ट आप देख सकते हैं जैपूर से सीधी तस्मीरें और जानकारी देदे कि जो दस्री बोर्ड का परिख्षा परिणाम भी कल जारी किया गया था पांच बजे उसमें भी बहतर प्रदर्शन रहा है इस वर्ष तेराणवे पीजी से अधिक चात्रे सफल रहे हैं लेकिन अगर हम सिफ सफल चात्रों को ही नहीं देखें बलकि प्रयास तो देखिया है चात्र की ओर से किया गया था अब अगर उत्री नहीं भी हो पाए तो आपको हताश नहीं होना है फिर एक बार प्रयास को तयार रहे है और अगर क उस पर भी आप अपना रेजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं जो उसके लिए एक वकायदा तैसर में परफॉर्म्स निकलते हैं लेकिन अब यहां बाद पाचवी और आठी बोड़की हो रही है पाचवी में 14 लाग से जादा है वहीं आठवी में 12 लाग से जादा यानि की जरा आप देखिएगा आसपास 27 लाग के विद्यार्तियों का परिक्षा परिणाम आज घोशित हो रहा है 12.5 लाग और 14 लाग से जादा विद्यार्ति जो की चामिल हुए हैं और आज करीब 27 लाग विद्यार्ति इंतजार कर रहे होंगे इस पल का क्योंकि जब बोल्ड परिक्षा होती है तो फिर एक तनाव भी महसूस किया जाता है और कई बारी से लेकर भी कहा जाता है कि तनाव के दौरान आप परिक्षा में नवेठ हैं लेकिन अब परिक्षा दी है तो फिर इंतजार परिडाम का किया जाता है इसके बाद नए सेशन प्रारम होंगे नए सेशन के दौरान और उससे पहले पांच भी और आठ भी बोर की परिक्षा जो ली गई थी मार्च अपरेल महा में आजित की गई थी उसका रिजल्ट जारी होने के लिए तैयार है जापुर से तस्वीर दिखा रहे हैं आला कि ये शिक्षा संकूल से परिडाम जारी हो रहा है कुछ इंतजार हो रहा है देखेगा इंतजार किया जा रहा है कुछ जो आपचारिक्ता होती है वो भी पूरी करनी होती है इससे पहले जो कमाम शिक्षा से जुड़े अधिकार और कर्मचारी होते हैं डारेक्टर्स होते हैं उन्हें भी पहुंचना होता है ज़रान उनकी मौझूद्गी में ही परणाम जारी किया जाता है बादमिक शुक्षा बोर्ड की परिक्षाए जो कि आई जित्ती गई थी अलाकि इसके बाद आगे भी परणाम जारी होंगे इंतिजार हो रहा है सीबीएसी के नतीजों का भी लेकिन अब बात आरबीएसी यानि की राजिस्तान बोर्ड आफ सेकेंडरी एजुकेशन की जहां सिक्षा संकूल से परिणाम जारी किया गया है शारशन सचीव स्कूल शिक्षा करश्रकूलाल ने परणाम जारी किया है 14 लाक से जादा विद्यारती इन परिक्षाव में शामिल हुए और देखे शिक्षा संकूल ने तयारी की है लेकिन देखे पहले ही बता दिया गया था कि आज 30 माई को नतीजे जारी किये जाएंगे और उसी के तहट ये तयारी की गई थी इससे पहले परिक्षाव कंड़क्ट करवाई गई थी सवाल यही था कि कवायगा राजिस्थान और पाचवी और आठवी का रिज़र्ड और इससे पहले देखेगा आप 30 अप्रेल से लेकर के 4 माई तक आयजित हुई थी पाचवी बोर्ड की परिक्षाए और समय पारी की बात करें तो 8 बजे से 10 बजे तक आयजित की गई थी वोटिंग की वज़ा से भी डेल शीट में कुछ बदलाव दिखाई दिया था पाचवी कक्षा की परिक्षाओं की डेल शीट में सिर्फ तिती नईबल की समय में भी संचोधन तब किया गया था तेज गर्मी को देखते वे भी बदलाव किये गए थे और अब रिजल्ट जाने